Example 23, Vijay is trying to find the average height of a tower near his house. करा कि विजय है जो अप, उसके घर के नज़दीक एक टावर है और उसका एवरेज हाइट फाइंड करने का कोशिश कर रहा है। तो जैसे यहाँ पे देखिए, मान लीजिए यहाँ ये एक विजय का घर है, मान लीजिए ये ए बी है और ये विजय का घर है, ये हो गया विजय हाउस। और इसके घर के नज़दीक में एक टावर है, तो मान लेते हैं यहाँ पे एक टावर है इस तरीके से, ये मान लीजिए सी डी एक टावर है। इसके बाद देखिए, इसके बाद कह रहा है कि he is using the property of similar triangle, वो इसका हाइट निकालने के लिए सिमिलर ट्रायंगल का प्रॉपर्टी यूज कर रहा है। The height of Vijay house is 20 metre, Vijay के घर का हाउस दे रखा है 20 मीटर, तो यही ना विजय का घर था ए बी, और इसका हाइट दे रखा है 20 मीटर, तो मान लेते हैं ये हाइट है 20 मीटर। इसके बाद देखिए करा and Vijay house cast a shadow 10 metre long on the ground, at the same time the tower cast a shadow 50 metre long on the ground. करा कि विजय के घर का जो हाउस है उसका शैडो बन रहा है 10 मीटर लॉन्ग और उसी टाइम ये टावर का शैडो बन रहा है 50 मीटर लॉन्ग। तो यहाँ पे मान लीजिए कि इसका शैडो बन रहा है इस तरफ और यहाँ पे पॉइंट ले लीजिए सी, तो ये बी सी हो गया शैडो और इसके शैडो का लेंथ दे रखा था 10 मीटर। अब बोला कि इसी टाइम टावर का शैडो का लेंथ है 50 मीटर, तो यहाँ पे सी डी, यहाँ पे ई ले लीजिए और यहाँ पे देखिए सी तो यहाँ पे ऑलरेडी है, तो यहाँ पे ए बी ई ले लेते हैं और यहाँ पे एफ ले लीजिए और यहाँ पे ये हो जाएगा डी एफ शैडो का लेंथ, इसका लेंथ दे रखा है 50 मीटर। इसके बाद पढ़िए, यहाँ बोल रहा है कि and house of Ajay cast 20 metre shadow on the ground. करा कि अजय का हाउस है जो 20 मीटर का शैडो भरा है ग्राउंड के साथ, मतलब यहाँ पे कहीं पे एक अजय का घर है, ये मान लीजिए, मान लेते हैं ये पी है ये क्यू है, ये है अजय का घर, ये हो गया अजय हाउस। बोला कि इसके घर के जो शैडो बन रहा है इसका लेंथ दे रखा है 20 मीटर, तो मान लीजिए इसका शैडो इस तरफ बन रहा है, ये मान लेते हैं आर, यानी क्यू आर इसका शैडो है और इसका लेंथ दे रखा है 20 मीटर। यहाँ पे सारे को ज्वाइन कर लीजिए, ये हो जाएगा एफ सी और यहाँ पे हो जाएगा पी आर। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक हो गया विजय का हाउस, एक हो गया टावर, एक हो गया अजय का हाउस, और सभी का शैडो इस तरफ बन रहा है। इसका मतलब हुआ कि सन जो होगा वो इस तरफ कहीं पे होगा सन, तभी ना शैडो इस तरफ बन रहा है। अब पहले चलिए ये दोनों ट्रायंगल में, यहाँ पे ये 90 बन जाएगा, यहाँ पे ये 90 बन जाएगा, क्योंकि टावर सीधा खड़ा रहेगा, इसका घर भी सीधा खड़ा रहेगा, तो ये दोनों एंगल हो गए 90 डिग्री। इसके बाद देखिए यहाँ से सन का जो रे आएगा तो सन से जितना भी रे निकलता है सारा सेम एंगल पे निकलता है, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों में इक्वल हो जाएगा, जिस वजह से ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएगा बाई ए ए सिमिलरिटी से। और इसमें देखिए इसका भी घर 90 डिग्री पे खड़ा रहेगा, तो ये यहाँ ये दोनों ट्रायंगल में ये 90 और ये 90, और यहाँ भी जो सन से रे निकलेगा तो ये वाला एंगल है ये वाला एंगल, ये दोनों भी एंगल आपस में इक्वल हो जाएगा, जिस वजह से ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएगा। यहाँ पे एक चीज़ आपको बताते हैं, यहाँ जो एंगल इक्वल हो रहा है, अगर ये चीज़ आपको नहीं समझ में आ रहा है कि ये एंगल इक्वल कैसे हो रहा है, तो आप ट्रायंगल का प्लेलिस्ट खोजिए, खोलिए और उसमें एक्सरसाइज 7.4 का एग्जाम्पल 70 नंबर क्वेश्चन चेक करिए। वहाँ पे आपको ये पूरा डिटेल में बताया गया है कि ये दोनों एंगल जो ऊपर वाला एंगल है वो इक्वल कैसे होता है, तो आप एक बार इसको जरूर देखिए, एक्सरसाइज 7.4 का एग्जाम्पल 17। तो अब यहाँ पे आते हैं, देखिए यहाँ पे ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर हो गया और ये दोनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर हो गया, तो यहाँ से आप बोल सकते हैं कि तीनों ट्रायंगल आपस में सिमिलर होगा। अब यहाँ पे देखिए जब ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हुआ था तो इसका कोरस्पॉन्डिंग साइड ये हो जाएगा और इसका कोरस्पॉन्डिंग साइड ये हो जाएगा, और यहाँ भी वही चीज़ होगा, ये दोनों आपस में कोरस्पॉन्डिंग है, ये दोनों आपस में कोरस्पॉन्डिंग। तो देखिए यहाँ पे आपको एक तरीका बताते हैं, जैसे ये है 10 और ये है 50, तो 10 का के गुना 50 है, 5 गुना 50 है, तो यहाँ भी इसको भी 5 गुना कर दीजिए, तो 20 का 5 गुना कितना हो जाएगा 100, तो इसका लेंथ हो जाएगा 100। इस तरीके से आप इसका लेंथ निकाल सकते हैं, और नहीं तो फिर साइड को लेकर भी निकाल सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए जब तीनों आपस में सिमिलर है तो ये इसके सिमिलर भी होगा, तो ये है 10 और ये है 20, तो ये है 2 गुना, तो यहाँ पे इस साइड को भी करिए 2 गुना, तो ये है 20, तो ये हो जाएगा 40। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा the height of the tower is, tower का हाइट कितना होगा, तो ये टावर यही है ना सी डी, यहाँ पे देखिए इसका हाइट कितना है 100 मीटर, तो ये हो जाएगा option C. Question number second, when Vijay house cast a shadow of 12 metre, कह रहा कि जब विजय का घर जो शैडो बना रहा है वो बना रहा है 12 metre long, the length of the shadow of the tower, तब टावर के शैडो का लेंथ क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए विजय का घर ये वाला है तो इसको बाहर करिए, ये है इस तरीके का, यहाँ पे ए है, बी है और ये ई है। अब बोला था कि इसके घर के शैडो का लेंथ 12 मीटर है, तो ये वाला लेंथ हो जाएगा 12, लेकिन इसका जो हाइट 20 है तो हाइट तो 20 ही रहेगा, इसमें तो कोई चीज़ नहीं आएगा, सिर्फ इसके शैडो का लेंथ चेंज हुआ है, तो ये हो गया 12। इसके बाद देखिए टावर, तो टावर को बाहर करिए, तो ये इस तरीके से है, यहाँ पे सी है, यहाँ पे डी है और यहाँ पे एफ है, और ये टावर का हाइट है 100 मीटर। तो यहाँ से हमसे पूछा था कि टावर के साइडों का लेंथ क्या होगा, यानी ये वाला डी एफ। तो यहाँ से देखिए ये है 100, तो, तो 20 में कितना से मल्टीप्लाई करेगा तो 100 आएगा, 5 से, तो इसमें 12 में भी 5 से मल्टीप्लाई करिए तो ये हो जाएगा 60, यानी टावर के साइडों का लेंथ हो जाएगा 60, तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी। आप चाहिए तो इसके साइड को भी लेके वैल्यू निकाल सकते हैं। जैसे देखिए ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, तो जब दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो यहाँ पे ए बी और सी डी ये दोनों कॉरस्पॉन्डिंग साइड हो जाएगा, और बी ई और डी एफ ये दोनों कॉरस्पॉन्डिंग साइड हो जाएगा। तो यहाँ पे कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो ले लीजिए, तो ए बी का कॉरस्पॉन्डिंग हो जाएगा सी डी और यहाँ पे बी ई, बी ई का कॉरस्पॉन्डिंग हो जाएगा डी एफ। यहाँ पे वैल्यू पुट करिए तो ए बी का वैल्यू है 20 और सी डी का वैल्यू है 100 और यहाँ पे बी ई का वैल्यू है 12 और डी एफ तो निकालना ही है आपको। यहाँ से देखिए ये 5 बार में कटेगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करिएगा तो डी एफ का वैल्यू आ जाएगा 60। तो इतना करने से अच्छा आप डायरेक्ट कर सकते हैं, जैसे 20 में 5 से मल्टीप्लाई करिएगा तो 100 आ जाएगा, तो 12 में भी 5 से मल्टीप्लाई करना होगा, तो 12 में 5 से मल्टीप्लाई करेगा तो 60 आ जाएगा। Question number 3, the height of Ajay house is, Ajay के घर का हाइट कितना होगा। तो यहाँ पे देखिए अजय का घर यही वाला है ना, और इसका हाइट कितना 40 मीटर, तो यहाँ पे हो जाएगा option B. Question number 4, when tower cast a shadow of 40 metre the length of the shadow of Ajay house. करा कि जब टावर का शैडो हो 40 मीटर तब अजय के घर का शैडो का लेंथ क्या होगा। तो यहाँ पे देखिए टावर है ये वाला, इसको बाहर करिए, तो यहाँ पे ये है सी डी और एफ, यहाँ पे 90 बार है, और यहाँ पे बोला था कि जो टावर का शैडो है ये है 40 मीटर, तो ये हो जाएगा 40 टावर का शैडो, और टावर का हाइट यहाँ पे 100 है तो हाइट तो वहीं रहेगा 100 ही। और यहाँ पे अजय के घर के शैडो का लेंथ पूछा है, तो यहाँ पे देखिए अजय का घर ये है, इसको भी बाहर करिए तो ये इस तरीके से है, यहाँ पे पी है, ये क्यू है और ये आर है, तो इसके घर के शैडो का लेंथ यानी आर क्यू का लेंथ पूछा है, और इसके घर का हाइट देखिए 40 है, तो यहाँ पे ये तो 40 ही रहेगा। अब यहाँ पे देखिए ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, तो जब दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो ले लीजिए, तो इसका सी डी ये मतलब ये हो जाएगा इसके कॉरस्पॉन्डिंग और ये हो जाएगा इसके कॉरस्पॉन्डिंग। तो यहाँ पे रेशियो लीजिए तो सी डी का रेशियो आ जाएगा पी क्यू के साथ, तो C D upon P Q, और यहाँ पे डी एफ का रेशियो आएगा आर क्यू के साथ, तो ये हो जाएगा D F upon R Q. यहाँ पे वैल्यू पुट कर लीजिए, तो सी डी है 100, पी क्यू है 40 और डी एफ भी है 40 और आर क्यू तो आपको निकालना ही है। यहाँ पे देखिए एक जीरो से एक जीरो कटेगा और यहाँ पे एक जीरो से एक जीरो कटेगा ऊपर ऊपर। अब यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करिएगा तो ये आर क्यू इक्वल टू आ जाएगा फोर इंटू फोर सिक्सटीन, यानी इसके साइडों का लेंथ आ जाएगा 16 मीटर, तो option A. Question number 5, when the tower cast a shadow of 40 metre, जब टावर के शैडो का लेंथ हो 40 metre, then the length of the shadow of Vijay house, तो विजय के घर के शैडो का लेंथ कितना होगा। तो यहाँ पे देखिए टावर ये है, इसको बाहर कर लीजिए, यहाँ पे है सी डी और यहाँ पे है एफ। यहाँ पे बोला था कि टावर के साइड है ये 40 मीटर लॉन्ग है, तो ये टावर का साइड ये वाला होगा डी एफ, ये है 40 मीटर। और यहाँ पे देखिए टावर का हाइट 100 था तो ये तो 100 ही रहेगा, तो यहाँ पे हो गया 100। तो पूछा था विजय के घर के साइडों का लेंथ, तो यहाँ पे देखिए विजय का घर ये वाला है, इसको बाहर करिए तो ये यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है और यहाँ पे ई है, ये 90 डिग्री बारह। तो इसके साइडों का लेंथ, तो इसका साइडो यही होगा ना बी ई, तो इसी का लेंथ आपसे पूछा है। और यहाँ पे देखिए इसके घर का हाइट है 20 मीटर, तो घर का हाइट तो 20 मीटर ही रहेगा, इसमें तो कोई चेंज होगा नहीं। अब यहाँ पे देखिए जब भी चेंज होता है तो साइडों में ही होता है, हाइट में कोई चेंज नहीं होता है। तो यहाँ पे दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो लीजिए, ए बी का कॉरस्पॉन्डिंग सी डी है और ये बी ई का कॉरस्पॉन्डिंग डी एफ है, तो यहाँ पे रेशियो लीजिए तो ये हो जाएगा A B upon C D, इधर हो जाएगा B E upon D F, तो ये हो जाएगा B E upon D F. यहाँ पे वैल्यू पुट करिए तो ए बी का वैल्यू है ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी, सी डी का वैल्यू है हंड्रेड, तो यहाँ पे हो जाएगा हंड्रेड, और बी ई, बी ई तो आपको निकालना है तो यहाँ पे रहेगा बी ई, और डी एफ का वैल्यू है फोर्टी, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी। यहाँ पे काटिए ट्वेंटी से हंड्रेड को फाइव बार में और फाइव से फोर्टी को एट बार में, तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिएगा तो ये हो जाएगा B E equal to eight metre, यानी इसके घर के जो साइडों का लेंथ आएगा वो आएगा एट मीटर, तो ये हो जाएगा ऑप्शन डी।